नमबर वन चानल के नमबर वन शो कच्चा चिठा में आप सभी का स्वागत है आपके साथ मैं हूँ सभी नातामन देश्मुक कच्चा चिठा केस स्पेशल एडिशन में सबसे पहले बात गाजा में चल रहे महा युद्ध की इसरेल ने कहा कि उसमें हमास के एक बहुत बड़ कमांडर को मार डाला एमन नौफाल हमास की सेंट्रल गाजा ब्रिगेट का कमांडर था अब इसरेल के रक्षा मंत्री ने कहा कि ये युद्ध लंबा खिचेगा लंबा चलेगा लेकिन अब इरान की तरफ से आई दो बड़ी वार्निंग दो सबसे बड़ी चेतावनी आप स यह लेबनन सीरिया का बॉडर है और सामने इसरेल के टावर है टावर पर छोटे रैडार भी लगे हैं कम्निकेशन सिस्टम भी लगे हैं और सर्विलान्स कैमरे भी लगे हैं तभी जाडियों में से निकलती एक स्नाइपर की राइफल और फिर देखिए क्या होता है पहले राडार पर गोली फायर होती है फिर कम्निकेशन सिस्टम थोड़ा जाता है फिर सर्विलान्स कैमरे पर गोली पड़ती है ये सब कुछ इसरेल लेबनन बॉर्डर पर हो रहा है इसरेल डिफेंस का पूरा नेगरानी स्ट्रक्चर हेजबॉला ने उखाडना शुरू कर दिया है लेकिन इसके बाद जो होता है वो नेतन याहू को डरा देगा ये हनीता बॉर्डर पॉइंट है यहां एक मिसाइल निकलती है और सीधे बॉर्डर पर खड़े इसरेल के मरकावा टैंक को फोड़ देती है एक बार देखिए हमला कैसे होता है दूआ छटता है तो इसरेल के बाद की टैंक भागने लगते हैं दूसरा वीडियो दुहरा बॉर्डर पॉइंट से आया है यहां भी इसरेल का मरकावा टैंक घूम रहा था और फिर होता है एक बड़ा हमला हेजबुल्ला एंटी टैंक मिसाइल फायर करता है मिसाइल टैंक की तरफ बहुत तेजी से बढ़ती है और इसरेल के मरकावा में बहुत बड़ा धमाका होता है लेबनन बॉर्डर पर इसरेल के टैंक पर हमलों का वीडियो बहुत दराने वाला है इसरेली टैंक के ऐसी तबाह होने की तज़्वीरें जब इरान पहुँची तो वहां की विदेश मंत्रे ने बहुत खतरनाक बयान दे दिया हुसैन अमिर अब्दुल्ला हिया ने कहा कि अगले कुछ घंटों में इसरेल पर बड़ा हमला हो सकता है हिद्बल्ला की तरफ इशारा करते हुए एरान ने कहा है कि अगर एरान और लिबनन ने इसरेल को जबाब नहीं दिया तो इसरेल की सेनत तहरान और बेरूत पर कल हमला करदेगी इसम कोई शक नहीं कि इसरेल की फाद जिस तरस घाज़ा को हजारों तन वम मार कर समतल कर रही है इसने इरान को बहुत ज्यादा बेचाइन कर दिया है इरान ने पूरे पश्य मेश्या का एक एक इंच नापकर इसरेल की ताकत का पूरा अंदाजा लगा लिया है इसरेल और लिबनान बॉडर पे बहुत कुछ ऐसा हो रहा है जो युद्ध को गाजा बॉडर से निकाल कर इसरेल और लिबनान के बॉडर तक ले जाए और हिजबुल्ला से एक नया फ्रंट खोल दे गाजा में पहले से ही खूब बंबारी और गोली बारी की जा रही है लेकिन हिजबुल्ला के आने से एक नया फ्रंट खुल जाएगा और दो फ्रंटों पे इसरेल पूरी लड़ाई लड़ेगा इसरेल पर हमले का खत्रा इसलिए बढ़ गया है क्योंकि एरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्ला अली खामनेई ने अमेरिका तक को चेताउनी जारी कर दी है अली खामनेई ने कहा है कि अगर खाजा में इसरेल के जल्म खत्म नहीं होए तो दुनिया की कोई ताकत मुसल्मानों को रोक नहीं पाएगी हमास के हमले के बाद इरान ने इस वक्त अपने मिलीशिया गोटों और मित्र देशों को एक्टिव कर दिया है सुझी अरप, जॉर्डन और मिस्र से भी इसरेल को कड़वे शब्दी मिले है इस वक्त हेज्बुल्ला भी एक्टिव है इस वक्त सीरिया भी एक्टिव है इस वक्त इराक में ISIS का खात्मा करने वाली फोर्स हश्द अल शाबी भी तयार है इस वाक्त यमन भी एक्टिव है सितंबर महीने में ही यमन ने अपनी मिलिटरी परेड निकाली थी और इस परेड में ऐसी ऐसी मिसाइल और ड्रोन दिखाए जो इस इलाके में अमेरिका और उसके दोस्तों को परिशान कर सकते है यमन वो देश है जिसने पिछले आठ वर्षों तक साओधी अरब और उसके 15 साथ की देशों से यो धलड़ा जिस युद में उसके खिलाफ अमेरिका भी रहा बिटन भी रहा और इसरैल ने भी यमन के खिलाफ मदद की अब वही यमन अमेरिका और इसरैल दोनों को ललकार रहा है युद की ऐसी ललकार ऐसा गुसा आप इस इलाके को पश्यम एशिया कहकर बुलाईए इसे खाड़ी कहिए या फिर मेडलीस नाम कितने भी हो लेकिन इस वक्ती ओक्रेन के बाद दोनिया का सबसे ख़दरनाक इलाका कोई है तो वो यही जमीन है पिछले चार दशकों से ये इलाका युद्ध देख रहा है यमन के इस मिसाइल का नाम है तूफान जो एक हजार किलोमेटर की रेंज तक मार कर सकती है इस मिसाइल से यमन ने सौदी अरब को कई बार डराया है इसरेल को भी लगता है कि यमन को ऐसे और हथियार मिल सकते है और फिर वो उसके लिए खत्रा बन जाएंगे इरान भी यही डर पैलाना चाहता है जाहिर है कि इसरेल के लिए ये ये नया फ्रंट साबित हो रहा है अब गाजा के धमाकूने हिजबला के साथ एरान को युद मे कोदने के लिए तयार कर दिया है इसलिए इसरेल और अमेरिका के खिलाफ उसका युद किसी भी वक्त शुरू हो सकता है अमरिकाई हा हम अमनतुर के गुटम पीम प्यामई हादरать पदारी के लिएAl blue के थी वीजिए अमरिकाई हा पाया Bruce dalelarda यहोई बगुई दस्ट शमा रो बाज मीगज़ दारीम, हर जनायती रो मीखाई अलिए गेर नजामियान अन्जाम बदाएद। साथ अक्टूबर को हमास ने इसराइल पर एक साथ पास हजार रोकेट डागेट जिसकी वज़ा से इसराइल क्या आईरन डोम भी पूरी तरह से नाकाम हो गया। सवाल यह है कि अगर इरान इसराइल पर हमला करता है तो फिर क्या होगा। ऐसे हालात में अमेरिका क्या करेगा? क्योंकि इरान के आसपास अमेरिका के इतने मिलिटरी अट्डे हैं जहां से इरान के खिलाफ हमले लौच किया जा सकते हैं। इसलिए कोई शक नहीं कि घाजा में युद्ध के साथ साथ अब इसराइल से पहले उसने अमेरिका के फौजी अट्डों को अपने टार्गिट पर ले लिया है। इरान के आसपास अमेरिकी सेना के कई मिलिटरी बेस हैं और इनमें कुल 40,000 से जादा अमेरिकी सैनिक तैनात हैं। उसके 5,000 सेनिक तैनात हैं। कथर में अमेरिका का सबसे बड़ा मिलिटरी बेस हैं और यहां 13,000 अमेरिकी सैनिक रखे गए हैं। यह वो देश हैं जहां से इरान बहुत ज्यादा करीब है। की बढ़ती ड्रोन पावर को लेकर काफी बॉखलाए हुए हैं। अगर इसरेल और लेबनन बॉर्डर पर युद्ध होता है और इसमें इरान भी शामिल हो जाता है। तो समझ लीजे इन सभी अड़नों से इरान पर हमले लॉंच किये जाएंगे। या फिर इरान इनको साइल अटैक से मिठी में मिला देगा। इरान पहले ही अमेरिका को अपने आसपास बरबाश्ट नहीं कर पा रहा। और अब घाजा इसरेल के बीच युद्ध ने युद्ध का एक नया बहाना दे दिया है।